Hello guys, welcome back to my channel. आज का वीडियो एक बहुत ही ट्रेंडिंग टॉपिक पे होने वाली है, वो है waterproof makeup. आप लोग जानते हैं इन दिनों waterproof makeup का बहुत ट्रेंड चल रहा है। आज मैं वही आपको दिखाऊंगी कैसे आप इजीली waterproof makeup कर सकते हो। So don't wasting your time, let's get started. पहले मैं मेरी स्किन को प्रिपेयर करूंगी। इसके लिए फर्स्ट मैं एक आइस क्यूब लूंगी। इसको मैं मेरी स्किन पे हल्का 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 करके रब करूंगी। पूरा फेस पे हल्का हल्का करके रब करना है। उसके बाद मैं मेरी स्किन पे एक टोनर अप्लाई करूंगी। ये गुड वाइब्स का एक टोनर है, इसको मैं मेरी स्किन पे हल्का सा स्प्रे कर दूंगी और इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ दूंगी। नेक्स्ट मैं अप्लाई करूंगी मॉइस्चराइज़र। मॉइस्चराइज़र के लिए मैं कोलाजिन फेस क्रीम लूँगी। ये मैं डेली बेसिस पे यूज़ करती हूँ, इससे ही मैं मेरी फेस पे अप्लाई करूँगी। ये फेस क्रीम बहुत ही अच्छा एक फेस क्रीम है। मैं इसको मेरी फेस पे बहुत ही अच्छे से अप्लाई करूँगी। इसके बाद बारी है प्राइमर की। प्राइमर के लिए मैं मेरी favourite Bellina oil free face primer को लूँगी। यही मैं मेरी फेस पे अप्लाई करूँगी। ये बहुत ही एक अच्छा प्राइमर है। ये एक सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर भी है, इसीलिए मैं इस मेकअप के लिए स्पेशली ये सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर ही आपको रिकमेंड कर रही हूँ। ये बहुत ही अच्छा है। इसको लार्ज पोर एरिया पे अप्लाई करूँगी। मैं इस वीडियो पे सिर्फ बेस कैसे क्रिएट करना है वाटरप्रूफ मेकओवर का वही आपको दिखाऊंगी, और फुल फेस मेकअप के लिए आप लोग मेरी दूसरी वीडियो पे नज़र रखिए। मैं जल्दी ही वो मेरी यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर दूंगी। आप लोग जानते हैं मेरी इस एरिया पे थोड़ा हाइपर पिगमेंटेशन है, इसीलिए मैं इसको करेक्ट कर लूँगी। ये है एले गर्ल प्रो का ऑरेंज कलर करेक्टर। ये थोड़ा सा मैं मेरी अंडर आई पे भी अप्लाई करूँगी।
और इसको फिंगर टिप्स की मदद से हल्का हल्का करके ब्लेंड कर लूँगी। अब मैं कॉन्सीलर यूज़ करूँगी। आप लोग जानते हैं मैं ज़्यादातर वक्त फाउंडेशन के पहले ही कॉन्सीलर अप्लाई करती हूँ। आज भी मैं वही करूँगी। पहले मैं कॉन्सीलर अप्लाई करूँगी। मेरी अंडर आई पे मैं हल्का हल्का करके कॉन्सीलर अप्लाई करूँगी, ज़्यादा नहीं करूँगी, थोड़ा ही करूँगी। अच्छे से अप्लाई करूँगी इसको। नेक्स्ट है फाउंडेशन। फाउंडेशन मैं मेबलिन का फुल कवरेज फाउंडेशन लूँगी। इसको मैं मेरी फेस पे अप्लाई करूँगी, थोड़ा थोड़ा करके अप्लाई करूँगी और इसको जल्दी से ब्लेंड कर लूँगी। ऐसे ही करके मैं मेरी फुल फेस पे ये अप्लाई करूँगी, थोड़ा थोड़ा अप्लाई करूँगी, उसके बाद मैं ब्लेंड करूँगी। ऐसे थोड़ा थोड़ा करके ही अप्लाई करना है। फाउंडेशन को अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी डैब डैब करके। इसको ड्रैग नहीं करना है, इसको डैब डैब करके ही ब्लेंड करना है। आप जितनी अच्छे से ब्लेंड करोगे आपका बेस उतना ही फ्लॉलेस रहेगा। और इसको बहुत ही अच्छे से स्किन के साथ एकदम से ब्लेंड कर देना है। आप ज़्यादा अच्छे से ब्लेंड करोगे तभी ये बेस वाटरप्रूफ होगा। इसको बहुत अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। फाउंडेशन ब्लेंड करने के बाद मैं फिर से एक टोनर को मेरी फेस पे अप्लाई करूँगी। इसको स्प्रे कर दूँगी हल्का करके। आप चाहे तो नॉर्मल वाटर भी स्प्रे कर सकते हैं। मैं टोनर यूज़ करती हूँ, वही मैं अप्लाई करूँगी फेस पे। और इसको फिर से वही वाला ब्लेंडर से डैब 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 करके स्किन के साथ ब्लेंड कर देना है। अब है फाइनल स्टेप, ये है फिक्सर। मैं इसको मेरी फेस पे अप्लाई करूँगी। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट स्टेप है, इससे ही मेरा फुल फेस सेट होगा वाटरप्रूफ बेस के लिए। मैं अब इसको मेरे फेस पे अप्लाई करूँगी।
और इसको छोड़ दूंगी ड्राई होने के लिए। फिर मैं दिखाऊंगी लाइव प्रूफ। यहाँ पे कोई भी प्रोडक्ट नहीं है, सिर्फ पानी है। ये सिर्फ पानी को सोख किया है और कोई भी प्रोडक्ट यहाँ पे नहीं है। मैं मेरी फिंगर से भी दिखाती हूँ आपको, मेरी हैंड पे कोई भी प्रोडक्ट नहीं आया है। ये वही वाला टिश्यू है जिससे मैं मेरी फेस को वाइप्स किया था। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कोई भी प्रोडक्ट नहीं है। ये एक कंप्लीट फुल वाटरप्रूफ बेस है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कोई भी प्रोडक्ट नहीं आया है। मैं मेरे फेस पे रब करके भी आपको दिखा सकती हूँ, यहाँ पे कोई भी प्रोडक्ट नहीं है और मेरा बेस बहुत ही एक फ्लॉलेस बेस है और बहुत ही लॉन्ग लास्टिंग और वाटरप्रूफ है। ये थी मेरी आज की वीडियो। आप भी खुद का वाटरप्रूफ बेस ऐसे ही क्रिएट कर सकते हैं। I hope you guys enjoyed my video. If you like my video, please subscribe my channel and share with your friends. Bye bye.